तर्दम् चनंदि आनंदि मौु छे निनंद साहा। अरमितति पदि वेंदि पाह। नमियों से गुशोभा। गुरु वेशे गुपति रुई गुपति न्यानि सैखा। तारणी दरणी सवरत्मुनि गुर्शन सारी निर्वा। धर्णी जोगता उचिन्वाई अर्थति अर्थे जोग। भैविनाशि भब यूमुः ममल न्यानि परिदो। देट को, गुरु को, धर्ण को, साशितो वर्वान सार्था। श्री नमा चल्पूला गाता चित्मागा सार्था। गुर्णी आयरणी साम्मी आयरणी नम। आयरणी ज्यानि पर्मिपयां। तवे आयरणी ज्यने ज्यने उक्तां। आयरणी ती अर्थ सुमा मलेपयां। ओवे शामेखे मेरामाणी सुमा मलेपयां। पुरि आचाय प्रवान साद्वार्थारंद आचाय जिपाज की ज्याओ जयओ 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 अन्मा चरन्पुला गाता की जैयो दस्तर करमा परवादी राजिए की आत्म कुट साहे के पर ? साहे के पर वह यह गाले के बजाने के, नाचने के ? कि आपनों ऊस्ता है के वृ जिर इस भड़ी में जीब को मिधना कि उस्ता है कि वो ENTAR में छुतिन गणॊंगा जांता, कि उसके इंतर रह्री में रुतर कllers क्षम लांगे, उसके इर्दे में मार्धाव है, उसके इर्दे में उत्तम आर्जव धर्म है, जब ये जीव अपने अंतर के गुणों को जानता है, तो उन गुणों को जानने का उस्ता है, अच्छे बता, गुणों को जानने का उस्ता है क्यों आता है? इन कसाईं में जो पीडा हो रही है जो आकुलता हो रही है लेकिन अपने को लगती नहीं है, अपन इस आकुलता को जान नहीं पाते हैं, कि किरोध के समय अपने को कितनी आकुलता है, मान के समय अपने को कितनी आकुलता है, माया के समय अपने को कितनी आकुलता है, जो इन कसायों से जीव का चित छली हो रहा है, ये कसायों से जीव का हिरदे चली हो रहा है अरफार यह कसाय जो इसकी चित्प को लूट रही है किरोध के जिस किरोध की जिस अगनी में यह जीव जर रहा का वो क्रोध रूपी अगनी सांथ हो जाती है और साम भाव रूपी अपने आत्मा का समता भाव में जल अंतर सुर्पन हो जाता है चित्त में शांती का आनत का वास होने लगता है इसलिए ये पर्यूशन पर उस्साहे के पारव फिर से दायक उस्साहे नाचने का गाने का दिखावा करने का अच्छे कपड़ पहनने का पर समाज की भी रिखटी करके ये दिखाने का की हमारा कितना वड़ा समुदा है यहां समाज की भी रिखटी करके लोगों की भी रिखटी करके चेत्त में आने को भरके chihtyintyala yin भीड इखभ्ते ऑदी, हम्हाद सब लोग इखटे हो गाय, हमाद सब लोग यहाँ आके बेढ़ गाय, समात के सब लोगोग एक दूसरे को मिल लिया, एक दूसरे ने कौसे कपड़े पेने यह देख लिये, वह देख लिया एक दूसर ने क्या करा है, क्या नहीं करा, घर में क्या हुआ, तीन सो, पसपन दिन में हमने क्या करा, इस अच्छा कल दी, बेट के मीटिंग हो गई, इसके रहां परीशों करते हुए, जीवन से ऐसी मनाते हैं आ रहा है, इसलिए आत्मा कलने आ नहीं हो, सही पंडिची, करें पंडिची, बिल्कुल सही है, कि अपन अनादी काल से पर्यूशन परुव को ऐसे मनाते हैं, जैसे कि समाज को एट्टा करने का परुव, और जब तक अपन इन पर्यूशन परुव को समाज के इकत्रित करने का परुव, मीटिंग करने का परुव मनाते रहेंगे, तब अपने निच अंतर आत्मा के प्रति उस्साहे का परवने, उस्साहे का परवने, उस्साहे को आएगा, जो अपने गुणों को जानेगा, जो गुणों को जाने गए निए उस्साहे आएगा, कि इतना तु सीखार करो, सिर्फ इतना सीखार करो, कि इन खसायों से मेरी आत्मा ज प्रवार के पारिणाम में अपनी हिर्दे को देखो तो अंतर जाके एक बार जब लोग, सौर्थ, एहिंकार, काम, विशेव, कसाएगी जब पीरा अपने अंतर से उत्पन होती है और जब अपन उस चिंदा में डूबते हैं जब एक बार अपने हिर्दे की स्थिति देखो त अंतर में जाके ही, क्या भोग रहा है यह जी, क्या भोगत रहा है एक पार जाके देखो तो आपको मता हगेगा कि इस हिर्दे में इस जीब के अंतर हिर्दे में बहुँत अधिक बे टतना है, बहुत अधिक बे गया उस भेज़ना से मुक्त nic करने वह जो वे भी समें उससा है तो यह पर्यूशर पर मीटिंग करने का उस्ष्च है होता तो विचारा ने daw अपने को समय रिचार अपने को सही दिशामि लिये के जाएंगत कि तो अपने को अपनी दिशा प्राप्त करने के लिए अपने अंकर दोडों के पती उस्साह जगाने के लिए ये जिनेत परमात्मा की बाड़ी हमाएं जगा रही है ये दस दिन की पर्यूशनट पर्विकी विवस्था इसलिए की गई है भीया इन दस दिनों में ये जीव आत्मा अपनी जीवन्त अपने जीने वाले जैवन्त सुभाव को पहचाने या सरीर मुर्दा है ये ता आप स्रेम कहते हो लेकिन इसके अंतर में जीने वाला चेतन सरूप परमात्मा है बस आप उस जीने वाले की शक्ति को नहीं जानते हैं तब तक ये चत्रगति संसार का परीव मानगोरा है आज उत्तम आर्जव धर्म की व्याप्षा करने है और मैं अपनी मर्जी से नहीं जो दुरुदेव ने कहा है वो ही कहेंगे लेकिन क्या आप उसे सुनने के लिए उस साहिद हो जो आचार तारंतरंदेव ने आर्जव धर्म कहा है उत्तम आर्जव उसकी व्याप्षा करेंगे भी लेकिन क्या आप एसे गोड़ों के पिती ललाए थो उससा है आपके सुनने का कि आचार जिनटारंतरंदेव या आचार हुवन्तो ने वास्ता में आजव धर्में दिया क्या है उन्होंने बताया क्या है या चल पपड का वेवाराद अपने बच्छा लगते है बेई से लगता है कि जैसे दूसरों को चल के हमने पी बहुत अच्छा काम क cert is वहां थोच मों किबिता बेड़ी कुल किप्ने अच्छा पेवां कुछ अच्छा दो बेवा कुल कुल पनाई हुआ जहनी अच्छा दाया maya chauffeur है चल करना अच्छा लगता है कापड काड़ा अच्छा अच्छा लगता हमने कापड किया तो हमें धन मिला वेखाल दो ह mounted आ और सेना उक्षत्रा श्णानां के पर कप्पश सहार। कोई छोरी करने वालों के पुर्वस्ते। आहे इंद्श क्या होता। सब्सक्राश कल द्zne है? होता कि निमायचारी करने से आत्मत आसे होता है तुर्याद अस्तम. आरजव को ऐसे करता कि बद्धृ अरज जिर्म को अराथ्ना क्ना कि आचाता चांड अरति द्रण धन में आरजव धर्न क्या कहा है इसको शीकार कि वाथ दे गुरोदिक कि आजव अरण क्या बिए अरजव मतलब उत्तम अरजव था आरण मतलब अरण मतलब अक्या है यह गुरुदेफ किये रहा है आर्जाव आयरण सूद चरण रमण जिनु सोयम के अंतर में अपना जिनु अंतर आत्मा अथाथ जिनु अंतर आत्मा अथाथ अपनी चेतन शक्ति शुद्धात्मा सूद चरण रमण जिनु एसे अपने सोयम के आचरण में रम जाना इसका नाम उत्तम आर्जवधर्म है सीधी सीधी परिभासा देए अपन जिस वीतराग सक्त को भूले हुए है अपन जिस वीतराग सक्ता निराकार चेतन में अपने सुट्र सभाव को भूले हुए है उस सभाव को भूलने के कारण आज माय चारी प्रिकट हो रही है, आज कपटी भावन उत्पन हो रही है, और यदि अपने को अपना निराकार चेतर में सुभा इस्मरण में आ जाए, अपनी जिनु अंकर आत्मा इस्मरण में आ जाए, तो गुरुदेव खेरा भिया, आर्जब धर्म में आचरण हो जाए, केसे हो जाएगा, सु चरण रवन जिनु, अपनी जिनु अंकर आत्मा में आचरण करना ही, उत्तम आर्जब धर्में आचरण करना है, तो भीया, उत्तम आर्जब धर्म, कोई कढ़िन बात नहीं है, इस्षण, मायक सेट करना, स्पीकर कम करना, तो स्ता बेस कम करना, और य इक हो उपर से गेन खोल गेन सबसे उपर वाद कर दो कि गुरुदे पिराये की उत्तम आणर्जाव अर्था अपने जिनु अंतर आखना में आचते जब तक ये जी अपने अंतर हिर्दे में अपने जिनु सभाव में अपनी वीत्राग सत्ता में, अपने अंतर में विद्वान, अपनी चेतन सत्ता में आच्रन नहीं करता आता, इसे अपने स्वाथ दत्ति के पती उस्साहे नहीं आता, तब तक इसी मायाचारी से नहीं छोचा, अच्छा बता, अपन मायाचारी क्यों करते हैं, और किसके साथ क दूसरे दुसरे कपच कर सकता है इस के सामने वाले की जो हानी होरे हैं वसका चया काया यह को सामने वाला हम वी अधिक प्रमार भी ड़क्र सबनार आशे करके ईए किसी को चल रहा हो आप विडिया कि हमने इसंसे मायचारी करने से नहीं आया आपके पुन में उदे से उधन आपके पास आया है बता माय चारी से आया या पुन उदे से आया है है बांक के बाये ने थोड़ा दे मन चला के प्रौपर्टी में अिस्सा ज्यादा मिला है या उसके पुद्न के उसे उसकी समपता वड़ी है जिए पुन के उते बड़ी है पा दे आचे पाइसे बड़ी है उने के व्यिवयोद स्थाजिए रहा कि अंच सुस्ष्थे क्या है हम ने कितनी हुसेरे दिखाई हुआ हम कितने समझदार थे हमने कितनी महयसाधे के परigtड़ रहे हम लिंप कते कपन के परणाम करे कि हमाय इससे मेंच बढ़े ज्यादा आहे जब तक कपड के भाव को अपना मान रहा है। तक किसी दूसरड को नहीं चल रहा है। तम्हें पुन्दे के उदे से प्राप्त हुआ है। उसका पापsolक्त है वेसाह। उसका पापकत म अदे साटम की जगए कम मिली। इन पापके उदे में रो holidays कि एक इंच कम मिली, वो भी मायाचारी का सेकार कर रहा है, और तुम पुन्ने के उरे में रो रहा हो, कि वे तमें जगे ज्यादा मिली, तुम भी मायाचारी का सेकार कर रहा हो, वो भी आत्रों त्यान कर रहा है, और तुम भी आत्रों त्यान कर रहा है, धरन दोनों के पास मे यहां आचार तारंपरंदेव कह रहा है, यह मायाचारी तुम एक दूसरे के साथ नहीं कर रहा है, यह मायाचारी तुम अपने आत्मा के साथ कर रहा है। पूरे एसे डूबे हुए हो, कि इस मायाचारी के छलकपट के पैड़ाम के कारण से तुमें अपने चेतर में धुर्फ सुभाव का वोध व्यूत्पन नहीं है। बहिया, जिसका चित मायाचारी में लगा हो, और उसे भी ईष्ट मान के, नीम वो भी गुर्वेल चली हुए। एक तो नीम, कडवी नीम, उपर से गुर्वेल चली हुई। एक तो मायाचारी के पैड़ाम, एक छलकपट के पैड़ाम, एक तो छले की भावना, और उपर से ये भाव कि इससे मेरा हेत्रे, इससे मेरा कल्यान है। इससे धन का अरजन होता है। इससे अपने को संपदा मिलती है, इससे अपने को पिसंसा मिलती है, इससे अपने को सम्मान मिलता है। ये जो अंतर में परिणाम है, ये परिणाम आत्म का पिटिपल होता हुआ गाथ है। और जिनके अंतर में ये परिणाम है, उन्हें अपन चल करने से संपला करती है, चल करने से इंड्री विसे वो में ब्राप्ती होती है, तुम लोगों को चलते हो, इसलिए तुम्हाई विसे वासनाओं की पूर्ती होती है, या फिर तुम्हाई पुन्य के उदे में है, तो तुम्हाई विसे वासनाओं की पूर्ती होती है, तुम पिर से आग्रम्म आदिका सेवन विशेवासनाव का सेवन धन कंचन कामनी कीर्थी यह सारे जो भोग इस सरीर को प्राप्थ हो रहा है यह पुन्य के उदे से हो रहा है मायचारी को दे से यहार हैं मतलब जितना भी यही पंखे की हवा ही मिल रही है ए सी की एर द्रॉंडिशन की हवाँ है यह बहिए आप कुछ मिल रहें नीजित अब्यव सब कुछ पंध के उदे से के आपने पूर में बोया है तो बरतमान में आप काट रहे हो पकहु है कि पर मायाचारी को करते हो बता तो जब पुन्य के उदेशा ही प्राफ्ट हुआ तो मायाचारी क्यों और यदी ये मायाचारी यदी अभी भी आप कर रहा हो अधी चल की प्रवर्ति कर रहा है तो पता चल कपट करने से पाप बढ़ेगा ये पुन्फ पाप बढ़ेगा संपत्ती घटेंगी बढ़ेगी भोग पढ़ेंगे घटेंगे घटेंगे जान मुद के जहर पी रहा है ये इस्तितमायाचारी का पुतला और हसरा हो बता जल्ली बता जल्ली फटा फट बता अरे जिस समय आप मायचारी के संस्कार को जर्म दे रहा हो उसी समय जो आपका पुतलते हैं उसी समय छीड़ोना उसी समय तत्काल जो आपका भोग सोगना होना चाहिए था वो मत दो परसेंट रहा है बस जो आपकी संबता दस्कुनी होनी चाहिए थी क्योंकि यह पुतलत परवाणों उतने चाप चारों और भरे हुए हैं यह कर्म परणाओं में पुन्य रूप और पाप रूप परसाद सुब्रूप और असुब्रूप दोनों रूप भल देने की छंपता है यदि आपके पर परणाम असुब्रूप होते हैं तो यह सकंद यह रूप सुब्रूप पर्णमित होने लगते हैं इस पुद्रवर में दोनों रूप परणमित होने की शक्ति है भईाब सुब्रूप और असुब्रूप भी अपके परणाम कैसे हैं आप इन आnew बताएं ये बस Acha Nazzaral Meyachari करके अंकर पत्रसे की गुल ज्यान दए सका को बना पक्रसे जेगे गुल ज्यान देगे साइदिक पाएड़ है नहीं साइज पाएड़ है नर पाएड़ है बर्दास नहीं होगी न बर्दास समय और आदी खैदिक पाएड़ है क्योंकि आत्मा की रूची हो तो रिसाइट कर पाए आज अब धर्म को ग्रण करने का भाव हो तो निर्णे ले पाए, कोई निर्णे पे पहुंचे, इस सरज रहना, सेज रहना, अपने अंतर आत्मा का इसमरण करना, इससे अच्छा कोई इंद्री भोगों को पराफ्त करने क कोई दूसरा मात्यम नहीं है, बाहर में संपता को प्राफ्त करने का, इससे अच्छा कोई मात्यम नहीं है, कि अपने परिणाम सरज हो, इससे अच्छा कोई मात्यम नहीं है, लेकिन भाया, गंगा अल्टी भेह रही है, इस कल्यूग में गंगा अल्टी भेह रही है, दिश और चल से धन संपदा तो क्या अपनी अंतर आत्मा प्रति पल्ग हाथ होता है उसको आज ये चीफ इस्ट मांतरा है कि छल नहीं करो तो बेपार कैसे चलेगा सही है यही धार्णा बन गई है चल नहीं करो यदि बेपारी चले ना तो काम की दो चलेगा अरे एक वाद सरू होके तो देखो आज एक है कल दो हो जाएंगी दुखाने लेकिन भया कोई सक्ट को सीकार करने भयार सुनने में तो अच्छा लगता है बस तो सरू जिन बगवान की मानिक संब रहा हो तो अच्छी लग रही है लेकिन यदि तुम्हें कर आत्मा सत्त को सीकार कर ले तो इसी भाव में तुम्हारा वेड़ा पार हो जाए इसी भाव में आत्मा का कल्यांट हो जाए बहुत माया चारी करने से चोरों के घर बहु संपधा होती तो भया आज नारायन तुम्हारे दास नहीं होते हैं आज ये बड़े-बड़े पदों में तुम नहीं बेठे होते हैं या कपिट करने से आस्ता किसी का है चोरन के पुर पढ़ने में अच्छा लगता है चोरों के पुर नहीं बसते चोरों के घरे नहीं बढ़ते घरे बढ़ते हैं उन को स्वीकार करते हैं, उनके पुर्फ भरते हैं, उनके घंडे भराते हैं. नहीं तो लिया, यह संसार का अनत दुखों क्या मेरा है? कल लो थोड़ी और मायाचारी, कल लो थोड़ा और पपट का भाव, छलो थोड़ा से और किसी को, भहिया, आप कितने ही छल कर लो, कितने ही कपट कर लो, कितने ही मायाचारी का परड़ाम कर लो, लेकिन इस परड़ाम को करते समय एक बाद या रहना, तुम सामने वाले को नही और आप चल नहीं करोगे तो भी आपका प्वन्न का हो देझ को ऑश्चित हैρίमा चल गोड़ी..., कौन बूहिद आप दो एक प्रिखुछ आक या बार करते हो लेकिन भण तो को एक इनगार मिल धन्न कि पंद्र को होता है जब धन मिलता है लेकिन चल कपड़ के परिणाम से दिंधर सब्सक्राइब मता एक चल करने के लिए कितने दिनों तक विचार करना पड़ता है कितनी यूजनाय बनानी पड़ता है को मतलग हर समय अपनी चेत्न को छलते हो और घटना तो जिस समय घटनी होती में जेसी घटनी वेसी घट रही है लेकिन मायचारी को हर समय अपने अंतर में घथ जब तक एसी छल रूप भावन अपने अंतर में हैं कपट न कीजे को जब तब तक एसी छलने की भाव नायं अपने हं तक आरजब धर्म का ओधि होने वाला बोलो ब्या, उस्ताहे गूशिक्ता बड़े विप के नहीं fali था अपने आर्जब धर्म को घ्रन करने के लिए कितना उस्थाह लेकर आते हूं बड़ा जिने भगवान की वाणी को जिने भगवान ने जो बस्तु सरूप कहा है और इस बस्तु सरूप को सीकान करने के लिए कितनी बोली बड़ा आते हूं बड़ा बड़ा यहां पोली नहीं मढ़ती हैं, यहां भावनाय नहीं उचलती हैं, यहां अंकर आत्म को उच्छाल नहीं आता, यहां अपनी सौस अप्ती का बहुत नहीं होता, यहां सौस में परमात्मा की यह जिनें परमात्मा की यह बाणी हैं, यहां फिल्कुल कोई उस्सा है नहीं, यहा अं च्र इंभा विश्टाने जय्म होता है नहीं होता है ये इसमें अपने अंतराहत्म की रमण तक आजैन Yes उस दिन आर्जब धर्म की प्रकटा होती है। प्रकटारी दिखा वसुआ के बिट्टी और यॵजन पर्वक कि बिए। दस दिन का तुर्ण दिन उस्दा है वस तरिफ दस दिन का ज्यादा इनका नहीं एदी इन दस दिन का भी उस्सा है आपके अंदर रहा इन गुड़ों को गरण करने का एदी इस दस दिन का उस्सा है इस दस दिशी उस्सा को गरण करने का एदी आपके अंतर में अंतर हिर्दे से उस्सा है रहा तो भब आत्मा इस भाव में तुम उस भ वीतराँब चेतन में सत्ता की अनोधने कर जाओगे . ऑस जिनुह अंतर आत्म अपने वीतराँवा की अनोधना कर जाओगे . जिसकी अनवोधनास का आगामी आगामी में समक्छंवी प्राथदी। Sizहीज पत्साहिवा तो सिर्फ 10 जिवसी पत्साहिव एनiesta psic कि दूसरे के लिए छल करने की भावना आप करते हो तो दूसरे को तो आप छल नहीं सकते यह बात मिश्यत है यदी सामने वाले का पंद्र का ओदे है और आप छल की कितनी भावना रखो क्या भिगरता हुसा आप कपट की कितनी भावना रखो तो आप अंतर में कपट की द्वेश की कितनी भावना रखो कितने ही इरिशा के भाव रखो तो आप उसका बाल भी बाका कुछ भी नहीं कर सकते आपका कपट का परिणाम आपकी आत्मा को छलेगा आपकी मायचारी आपकी अंतर आत्मा अगहाद करेगी सामने वाले का बाल भी बाका होने वाला या पिर क्यों करते हो इसे परिणाम क्यों करते हैं से मायाचारी की परिणाम क्यों करते हैं से छल के परिणाम इस छल के परिणाम को करके अपनी अंतर आत्मा को अपने हिर्दे को क्यों छलते हो चेतन आत्मा छल तुम करते हो मायाचारी तुम करते हो पपट का प्रिणाम तुम करते हो और अनाधिकाल से दुखी ये जीव है जन्मरण ये आत्मा कर रही है चोरासी लाक्षियोने भटा की ये आत्मा रही है पीड़ा है आत्मा भोग रही है थोड़े से मन के माया के चक्कर में सिर्फ बस तु सरूप को ना जाने कारण बस कोई च्छल कोई ज्यानी नहीं करता च्छल अग्यानी करता है क्योंकि वो सोचता कि च्छल से आता है वो यह झàiता कि पुनी से आता है सिर्फ बस्तु सुभाव को बस्तु सरूप को ना जाने कारण पूरी माय अचारी की संस्कार पन होते हो ये सासवहूbony पिक मैं परेंग के बीच में हो इसलिए है ऍिजीव इस बात कशने तो पाफ अधार्वक मैय अचारई के परड़ाम से ना आता है बलकर माय अचारई के प्रड़ाम से जो रहे तemic वह पी चला जाता परिष्म सब्सक्राषिन का नेले ना होने सी का करण ये पूरे दुनिया एक दूसर को छलने में लगी है एक दूसर के लूटने में लगी है लेकिन इसे पता नहीं है कि इस जगत में कोई किसी का कुछ कर पाया नहीं जिसके कर्म के फल के उदे में जो परिणमान लिखा है वो परिणमान ही हट रहा है कोई किसी को ना लूट सकत छिस दिन इस सत्रगी सीकार्ट से कर लोगे ँंतर हात्मा से उस दिन दिन तुम्हारे उंतन में जो चल कपट के परिणाम है अपने आत्मा को छल रहा है वहा प्रक्रप्व पाến्तर नोगं ba k toutes को ने करता ने करता कि यह बहुता जो कि चोरों के पुर नहीं बसते चोरों के घर बहुत दंग संपदा नहीं होती तब यह किसके घर होती है यह जिनके घरदे में साम भाव संपदा का भाव पुन्द पाप का नेडे वस्तु सरूप की सीकारता जिन भगवान की वाने की सीकारता होती है बहिया उनके पुर अपने आप भराते है उनके आप संपदा अपने आप आती है उनके आप लक्षमी वास करती है या लक्षमी का सूचक क्या है श्रीम चारित जहां चेतन अपने जहां आत्मा अपने स्वा सुभाव के बहुवान को प्रकट करता है तो बहिया जहां मोक्ष लक्षमि आती है वहें जड़ लक्षमि तो धेर लगती है पाऊं के नीचे पड़ी भिकती माया चारी के बूचर लेंगे। हम छोड़ें नहीं कहरा है। आप फिर बिलकुल सतर्ख हो के, बिलकुल सावधान हो के सुनो, छोड़ें नहीं कह रहे। इस माया को सर मेरे बिठा इस माया बारद पेर के नीचे रखो। इसकी आर्ठी मत उठा रो, इसे चर्णों से रोंतव निकल जाओ पाउं के नीचे रखने की बस्तु है यह सर पे बिठाने वाली बस्तु नहीं है पूजा करने वाली बस्तु नहीं है धर्मात्माओं के पाउं के नीचे बिशने वाली धूल है पूजने योग नहीं है पूझन inglés योग तो अपना अंतर जनेश्वर सुभाव, मोठ शुलक्षमी, अरहंत्यु सर्वप्वस्वर्मात्मा ने जो अपना केवल ज्यान में दिख सुभाव का है इसलिए इतना सा वर कहना है कि इस माया को सर पर मत बढ़ा पांग के नीचे रखो जितना भोग करना उतना भोग करो लेकिन पांग के नीचे रखो बस यदि सर पर बेठेगी तो पागल कर देगी दिन रात माया चारी के परिणाम में डुबाएगी दिन रात उसकी चिंता में व्यस्त रखेगी दिन रात उसकी समाल में व्यस्त रखेगी और उसकी समाल में जीवात्मा अपनी आत्मा की समाल करना भूल जाएगा और दुड़गते की और चलाएगा बताोटुule का सब पेंगते हैं.. अज़िए मेरगती है। पक्काई! चेत्याले आते हो। जब चरण पादुुका को अंधर लेकर बहार छोड़के आते हैं.. बहारी छ्टोड के आते हो अंतर पोई नहीं राता नहीं या एसे ही जिस समय तुम अपने alguns कैश्मृर करोगे जिस समय तुम होके र dijinander करोगे जिन वहुरू की आरात्ना करोगे उस समय बहाए वाहवा ओ सक्षूटनी चाहिए दो नेixa कि कि हमने बाहर ज़ी सोने की इड़ भी रखी है और हमाय भाग में है, हमाय घर पूच जाए। इतना विस्वास तो हो भी है। अंतर आत्मस श्रधान तो हो कि पुन्ड के उदे से आता है और पाप के उदे से जाता है। मायाचारी कभी किसी का हित नहीं करती है। कपट कभी किसी का हित नहीं करता एक बार तो सीकार करो कि माया चर्णू के नीचे की डासी है जो वाहर की जड़ माया है और भया अपने सर पे बिठाने योग जो माया है वो है अनंत तरसन, अनंत ग्यान, अनंत सुक और अनंत वीर की जो मेरी साश्वत माया है जो मेरी सुद् आफार शस hairdos 5 कों स सहर का मकुः का प inte वाली का अम ने संबें hara a कशय जिनेंट प्रमात्मा कि अजस्ट में आया है मुति हुख टो कि पाव की नीच्छ पड़े नहीं है नहीं है एक चक्रोंटी के ब्योंब पड़ansen इसके पास कितने घोड़ा है उसके पास कितने रद नहीं उसके पास एक बनस की बिभूदी पड़ो दिमाग चक्रा जाएगा जितना तुमारे पूरी खुरई बेच के भी नहीं मिलेगा उतिने कि उसकी चाद पादुका नहीं है उससे असंख्यात गुरी कीमती है किया है । यह वह नंक है उनका है जिन्हों ने ज्भूकि अपने सरपढसर किया है और ग्रूपपिel किया है लक्ष्मी उनके चैनों की दास बाहर वाली लक्ष्मी बैजयो आपकी सेवा देव करें एसा कुछ काम करके जाओ ना आत्मा समयक दर्शन जिने प्रकट होता है उनकी वन्द्राभ देव करते हैं और आत्मनुभाव ठर्म की सद्धा उंके उंकी रक्षा देव दाजमें करते हैं ऐसे नहीं हुआ सबरति में परशार हो तो अplay रांखत राए हैं में अपनी ऐसे छी जान करणे हो अपनी सिक्यूरटी ने के लिए बाहर के प्रपंचों का, बाहर की बस्तों का संचे करने में लगे हो, अरे भगवान आत्मा, एक बार अंतर आत्मा से चेतो तो, एक बार अंतर आत्मा का बहुत तो जगरत करो, एक बार इसमरन तो करो अपनी अंतर आत्मा का, भया, सबसे ज़्यादा सुरक्षित इस्थान त युश्म प्यास लगती है ना इसमें अकुलता उत्पन होती है यह सदा सुख आनंद में अनंत सुख में सदा निर्विक हो पर विया अपना चेतन सरूप पर्मात्मा है है एक वर अपनी आत्मा से मयाचारी करना तो बन्द कर दो किसी मयाचारी आत्मा जीने वाला तत्त है आत्मा जेवंद शक्ती है आत्मा द्रोग आनंद का पिंड है लेकिन इसे में आनंद ना मानके इसे सीकार ना करके इस जीने वाले के साथ ना जीके तुम इस मरने वाले पुद्गल के साथ जीते हो जिन इंद्रियों में सुख नहीं है, उनमें सुख खोचते हो ने सबसे बड़ी मायाचारी करते हो, तो अपनी आत्मा की अच्छा, सहीं सहीं बता तो अच्छा आत्मा मरता है? आत्मा में भूख ब्यास है? आत्मा में दुख है? नहीं दुख सुक्ष का कंच आत्म अज हमर शक्ति आत्मा जीने वाला जेवन स्वाव आत्मा और तुम जीवन काई में मानतरा है शूँ चांति काई मानतरा है शरीर में इंद्रियों में बिसेभगों में अच्छा मया चारी किसके party कर रहे हैं अपने साथ कर रहे हैं अपने साथ होने वाले मायाचारी छूट जाए तुम पूरी दुनिया को लूटने चले जा मुझे कोई दिक्कत नहीं है पूरी दुनिया को लूटने के लिए तुम निकल जा कोई दिक्कत नहीं है लेकिन एक बात यह भीया कि तुम किसे को लूट नहीं सकते क्योंकि जो तुमारे भाग मेहवतर मिलेगा इसका प्रमार्ण जब चक्र बढ़ती युद्ध करदे निकलते हैं अपने चक्र रत्न को लेकर एक बून रात्त की नहीं गिरती एक बून और सम्राठ के सम्राठ है ठोटे-मोटे चत्री जो किसी के सामने जुखते नहीं हैं चत्री किसी के सामने जुखते नहीं है चत्री किसी के सामने जुपता रही है वो चकर रत्न की ऐसी धर्म चकर की ऐसी शोगा होती है ऐसी शोगा होती कि चत्री चत्री कुल के समराट अपना अपना समरपड कर देते है कि आप मा आप चक्रवती आपका पुन्न वेभाव अधिक है आपके पन्य के योग अदिक हैं सब उनके सामने सवर्पण का देते हैं बिना एक रख्त की बून्द गिराए छे खंड को जीत के आता है बिना एक रख्त की बून्द गिराए छे खंड को जीत के आता है समराण भी जिसके सामने लगमस तक होता है यह अपने करने पागल है करने करने पागल है मायचारी करके अपने आत्मा को छलने पागल है लेकिन अपने को जिने रहोंगे सिधान तक ये पजमान योग ये इंद धर्म आदे की चर्चा ये अपने को सिखा रही है कि भाईया जिनने धर्म को अंगीकार किया उनके पास तो वो सब पहले से था जिसकी कामना में तुम मर रहा है जिननों ने अपनी इंकरापना को सिखार किया जिनने अपने अर्तर में अपने सरल परिणामों को गण किया उनके पास तो वो पहले से सब कुस था जिसके लिए तुमारे परिशान हो रहा है कि वह सुनाल है कि अधि आज पर पाहिविल पुण के उदेस हैode कर दिकाम है तो पाफ के सेंब जादा है पुंद की उदेस है थे जब पाहिए है एक क्थे रहल्ट tu निमाया का भूख खुद करो क्यों प्योंकि आप के भूग में है आप दान करो तो फिर बं जाएगी भिर मिलेगी छूटनी दो है हिने ईस साथ से दोगे और इस सास से फिर आ जाई वहार निकल के फिरा जाएगी आपके पुन्य के भोग में है तो उसे कोई चीन सकता है जिसे भाईया हम आपसे दान देने की बाद बिल्कुल नहीं कर रहा है हम तो आपसे एक कह रहा है कि अपनी अंतर आत्मा के साथ जो चल हो रहा है अपनी अंतर आत्मा के साथ जो कपड हो रहा है अपने ही साथ जो अपन अनाचार कर रहा है अपने ही साथ आपन जो दुष्टता का वहवार कर रहा है अपनी अंतर आत्मा के साथ जो दुष्टता का वहवार छूट जाया पस और कुछ भी नहीं ना आपसे कोई किरिया बदलने कह रहा है ना आपसे कोई भी बाहर की विवस्था को बदलने कह रहा है आप अपने साथ जो मायाचारी को परिणाम कर रहे हो आप तो बस अपने साथ दूसरे के साथ नहीं क्योंकि दूसरे का आप तुछ करने ही सकते आप अपने साथ जो मायाचारी कर रहे हो, आप उस मायाचारी के भाव को बदल दो बस यह क्या करते हैं? इतना सा स्विकार कर लो आत्मा में अनत सुख है, आत्मा अजर अमार अमिनासी चेतन शक्ती है वो कभी नश्ट होने वाली नहीं है, वो कभी बिलाने वाली नहीं है और तुम्हें पता है कि यह सरीर छोड़ने वाला है यह सरीर छोड़के यह आत्मा जाए, इसके पहले इस सरीर के साथ जीने की जो कल्पना है उसके साथ जीने का अंतर आत्मा का भाव, सरण परिणाम, सहेज परिणाम, एक बार अंतर से उत्पन कर लो, जीने वाला तो मेरा निज आनन्द का नात, चेतन तक भगवान आत्मा ही, स्विकार, मैंने क्या कहता है, सिर्फ दस दिन उस्साहे दिखा दो आपकास, जी दस दिन में लिए आपने इस सद्ध को उस्साहे पूर्बख स्विकार कर लिया, तो ये मैं इस्ताम पेपर पे लिखके दे रहा हूँ, इस अनबोधना के फल से, दोबारा मनश्यकती की प्राप्ती निश्यत ही है, सिर्फ आप दस दिन उस्साहे दिखा दो अपने गुड़ों के पिती, आप सिर्फ दस दिन उस्साहे दिखा दो जने परमात्म के जुवाणी के पिती, आप सिर्फ दस दिन उस्सा है दिखा दो कि अचार भगवन्तों ने जो कहा है उस सत्य को मुझे स्विकार करना है सिर्फ दस दिन का उस्सा है आपको जीवन भर सांती आपको जीवन भर सांती मिलेगी जीवन भर सांती अच्छा आप सब बताओ मायाचारी करके आपनी ये तो सोच लिया कि आप सामने वाले कुछ छल रहा हो लेकिन जितनी दिर मायाचारी के परणाम चल रहा है उत्ती दिर कोड़ कोड़ा है उत्ती दिर कोड़ा है उत्ती दिर किसके पीड़ा हो रही है जब सामने वाले की हानी होगी वह तो उसके पाप आढ़ी में हाट टालो हाट इसका जल के अजिटने समें गूर पड़नादाम चल रहा है जितने समें वो विकरल पड़नादई चल रहां जितनी समय कमाने सिप्तिकी सांती भंग है सो रहा है और डलब के गद्धे पर चल रहा है एसी बाहर में चल रहा है एसी सो रहा है और बढ़िया अपने बढ़िया इस्टेंडर्स है आप बिल्कुल पुला एक दम कोमल गद्धे नरम गद्धे पर अंतर में चल रहा है इतनी कटोरता इतनी कटोरता कि ना उस एसी के आन विज्ञान है बहुत बड़ा विज्ञान है वो इंद्री भुब का आनंद तो कहा वो एसी तो कहा चूले में वो गड़ा तो कहा यू को तो कहा यू चूले में और मायाचारी के पढ़िडाम में तो है ये ये ऐसा अंतर में कलेशिक किया, कि वो इंद्री का आने करी पता नहीं लगाή कि था या नहीं था. बेड़ होना बेकार हो गया, मतलब तम्हारा जो पुंद्र का उद्रेता वो भी कच्रा हो गया, सरफ मायाचारी के पढणाम ने एसा चला, यह से कहते हैं विग्याण इसे कहते हैं विग्याण यह जेन विग्याण है भी आपके पास जो सुक विग्याद उसे नहीं भूग पाए तने पागल है imauide बूली गए कि हमें अपस कितने एश हैं, हमाई पस कितने आराम हैं, हमाई पस कितने सांती हैं, हमाई पस कितने परियापत भोग हैं, उस परियापत भोगों को सुख लेना भूल गाएं, आगामी सुखों की कामना में इतने पागल हुए, इतने पागल हुए, इतने पागल उसको भूल जाए भगवान पर्तमान में बुगत रहे हैं इसलिए कहते हैं भईया चल करने से किसी को सांती नहीं मिलती बल्कि जो सांती है जो भोगे वो भी नश्ट हो जाते हैं आप तो सीखा अरो जाए पंडि जी पूरी दान सीखार कर रहा है मतलब हमाई बास सत्त है आप कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं अपने बुन्न को भोगो एक परसेंट हमने शुआ रहे हैं आपके पास जो है उसा बहुत आराम से भोगो एक रुपे का दान मत दो कि बहिया अपनी अंतर आत्मा से मायाचारी मत आओ अराम से सो ना अराम से जब निश्चिंत होके सोने में आनंद है तो चिंता करके आत्मा को जलाने से क्या पाई एक बार चित्ते में सांती तो लेके आओ, एक बार मन में सांती तो लेके आओ, इन मायोचारे के परेडाम तो छूटोगे, चित्ते में शांती आएगी, अंतर मन में शांती आएगी, तो जिनेर परमात्मा की भाड़ी अपने आप अंतर मदुच जाएगी, अपने आप बस्त प्युक्त कि सिर्वर्ण इंडिल किस उस प Forward एक आपर कि ऋए उपस्तु के और शेल ने क मिन परफंप और कर दो न ए और शिक जाए कि इस कञ्राम हो जो हो गए है अबी निर्णे करो भगवान क्या स्विकार करते हैं? माय चारी को और आर्जब धर्म को? सरल्करूति युजोग अपने क्या है? निर्मत परिणाम करने की बाद च्छरी है चली बता किसको समर्जन देते हो उत्ता मार्जाब धर्म को या मायाचारी को कि एक बार प्रेसे बता वी तम आज आज अब धर्म को सपोर्ट करते हो जिन्वर वग्मान की बाड़े को सपोर्ट करते हैं अपने अंटने चलने वाली मैय चारी को बूरता को पूर पड़े ना याद रहना दुकान में वेपार करते याद कर ले ना वहीं चल कपट से बिजनिस नहीं हो रहा है पूर में इतना अच्छा इतनी अच्छी फसल लगा के आए हो कि बर्तमान में सुख पूर्वा काट रहा हो तो उसमें अच्छे सा भोग ही कालो सुख ही हो जाओ पूर्वा चारी करके उस सुख को नश्ट मत करो उस पीड़ा को नश्ट मत करो जैदि भाईया उस सुख में ढूप जाओगे उस सुख को भोग लोगे एक दिन पता तो लग जाएगा कि इंद्री सुख असा है कमसम बहुत तो हो जाएगा कि भईया जितना चाहिए तक हूँ मिल गया कमसम संता सांती थोड़ी होता है थोड़ा मन में सांती का परणाम तो इत्मान हो भईया फिर ये जिनेन भगवान की वाणी अंतर हर्दे में जाए जिनेन भगवान ने कहा है गुर्देव कह रहा है तारं तरं जिहाज की वाणी में आ रहा है कि भईया कपट करने से पूर नहीं भरते मायाचारी करने से आत्मा का हितना ही होता बलकि जिन भगवान की वाणी को सिका करने से समता सांती में बिल्कुल सहस परणाम रखने में अपने आपी पुन्य का उदे तो मिलते ही मिलता है लेकिन अंतरात्मा की शांती विक्राप्त होती ही है बरतमान में भी सुखी हो बहुश बहुश है यह परिणामों की समाल की बात है और उसके समझ सकते हैं जिसने अपने दुरुख सुभाव को सीकार किया जिसने जिनेर महमान की वानीने को सीकार किया हो जिसने धर्म को सीकार किया हो जिसने कपट को पराया कर दिया हो और आर्जब धर्म को अपना बना लिया हो उसकी जीवन में धर्म का उदें हो जाता लेकिन जिसने मायाचारी को अपना बना लिया हो और आरजब धर्म को दूर कर दिया हो उसके जीवन में दुप के अलावा आपको चित्पाद मने वाला यह सिद्धान की बाते हैं जो पता है कि इन्हें सिखार करना इतका सरज नहीं है क्यों? क्योंकि इस जीव को संस्कार है मायाचारी करने क्यों भीया? पचास साल से तो करी रहा है जितने जितने साल की उमर हो गई उतने साल से तो मायाचारी में डूबे हुए है लेकिन इतने साल नहीं अनंतिकाल से जर्मराण कर रहा है तो अनंतिकाल से मायाचारी करी है बस अपने चेतन माया को तो देखा ही नहीं है, अपने द्रुम माया को तो देखा ही नहीं है, बीद रहत जिन पर हगवान की वानी में जो माया प्रकट होती है, बस माया को तो अपने देखा ही नहीं है, जीवन पर संसार की माया को देखा भी, इसलिए इस माया चाहिए करने की आ करने के लिए अपनी इंतर आत्मा को सरल करने के लिए आप जब अपने आप में जुकने के लिए तयार हो अपने आप में जुकने के लिए भीया दूसरे के सामने नहीं जब आपका हिर्दे आपके सुयम के सुभाव की और जुकने के लिए तयार हो जब आपकी आत्मा सर्वा जब आपका हिरदे जिन वहणि के वानि के पिती समरपन Kung करने के लिए तयार हो। उस समे उस समे उस घड़ी उस पल आप उत्तम आरजव धर्म को उप्लब Rough जयाओ जब तक आप अपने लिए जुखने के लिए तयार ना हो तब तक माया चाहबि चुटने वाली، ज़ायख देम है कोई जजादा देम की बाट नहीं है कम से कम इतने समफ तो अच्छा लग रहे हैं लगे कहे का अच्छा लग रहा है हम ताक इत्ति बुराई कर रहे हैं किस बाट का अच्छा लग रहा है हम तो जो यह बस्तु शरूप कहा जारा है जिसे माया चाहरी के प्रिणामों को यहां का जारा है उन्हें देख के तो एसे संगना चाहिए कि यह कहां कहां डूबह हे अरे हम तो सोच रहे यहें me मेननायोव स्मेям दरण吗 हैं मंदिर में आकर दो चार उपेजे हैं में पता तो यूलबता है में देखने में यूलबता है भाइया प्राप hoyा नहीं रहा है मल्कि और दर्И az कुछ बड़ी बाती जारा है यह तो पहली खिरास भी पड़ाईं है बच्पन से सुनातें अपने घर वाले अपने को ज intimacy भीयां जो होना है उनिश्यत बच्चल हो पाट साला है बच्पन से पड़ाय कि फुन्न के उदिभो से आता ह। पापके हुद्धे से जाता है लेकिन भीया, एक छोटी-छोटी सी बातों को अंतर घ्रदे से सीकार नहीं किया, एक छोटी-छोटी सी बातों को अंतर आत्म से अंगिकार नहीं किया, हाथ छल, कपड़ और माया को अपना भगवान मना लिया, अरे, जो लक्षमी पाउं के नीचे जूती बनाने के लिए थी उस लक्षमी को सर के उपर बढ़ा लिया बस पागल हो गया जिसके सर पर लक्षमी बेटी होगी तो पागल हो गई होगा जिसके पांग के नीचे लक्षमी होगी यह वह हमें सा आनन में होगा यह जूती को जूती के इस्थान को रखोगे तो हमेंसे सकी रहा हूँ जाlines इतनी बात यह को अपनी बात को पूर्ण कर लो है एक बात अपनी चित्न मेंनोट कर लो अपनी अंतर मेंनोट कर लो कि तोई किसी को चल सकता है जीव जब भी चलता है तो अपनी आत्मा को ही फिर एक बाद प्रिसे में कह रहा है ज़ा कोई किसी को लूट सकता कोई लुटे रहा किसी दूसरे को नहीं लूट सकता क्योंकि सबके पंद्रपाप के ओदे निश्चित है जिसके पास आना है उसकी विवस्था भी पूर्ण निश्चित है जिसके पास जाना है उसकी विवस्था भी पूर्ण निश्चित है कोई किसी को चल सकता कोई किसी को लूट सकता कोई किसी से कुछ ले सकता दे सकता नहीं भैया कि सिद्धान को पीजाओ कि कोई किसी को नहीं चल सकता भैया यह तुम मायाचारी के परणाम कर रहा हो यह तुम कपट के परणाम कर रहा हो यह सास भाव के बीश में कपट है तो देवरानी जठाने के बीश में कपट है भाई भाई के बीश में कपट है तुम उसका हिस्सा नहीं चीन सकते, उसका यश्कीरती नहीं चीन सकते, उसका बेभाव नहीं चीन सकते, उसका सुक नहीं चीन सकते, बलकि तुम कपट का भाव करके अपनी सांती, अपने सुक और अपनी आत्मा में जो अपना आनन है उसको चीन रहा हो, तुम अपने आपको पीडिक कर रहा हो तुम अपने आपको दुशी कर रहा हो तुम अपने आपको कलेशित कर रहा हो तुमाई आत्मा स्वेव अपने परड़ाम में धूदू करके जल रही है और इसका परड़ाम आपकलता तो तुम बरतमान में भोग रहा हो और भविश में भी जब इस कर्म का होना चाहते हो कि अपने आपको छलना बन कर दें कि अपने आपको छलना बन कर दें कि सर्वा की जनेंद्र परमात्मा के वचम सत्य है भू है फ्रमान है और मुझे अंत्य हर्दे से सिखाँ है और सिखाँ है वरिया चाहत्रवसत्र गुर्वत्ता तर्ञ तर्लाचाहें आज जी की जैहो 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 जै रमौस्तु